ये है दिल्ली दर्पन और उस शिकायत पर संग्यान लेते हुए दिल्ली विरान सभा की SCST कमेटी मिटिंग बोलाती है ये दिल्ली सरकार के जो अधिकारी है जिनके बारे में शिकायत आई ये है YBVJ राजशेखर जी जो की स्पेशल सेक्रेटरी है विजिलन्स के सशल सेक्रेटरी है सर्वसिज के इनके खिलाब नकुल कर्शप नाम के एक लड़के ने शिकायत करी और शिकायत करता का ये कहना है कि उनके पिताश्री दिल्ली सरकार में स्वास्त विभाग के अंदर गत कारे रथ थे अन ड्यूटी उनके पिताजी की मृत्य होती है और वो इस अधिकारी के कक्ष में उसके दफ्तर में जाते है अनुकंपा के अधार पर नौकरी की गोहार लगाते है चोकि परिवार में पिता का साया सर से उठ गया भावनात्मक तरीके से और आर्थिक तरीके से जिस परिस्तिती से परिवार के लोग गुजर रहे हैं तो निश्ची तोर पर कोई भी व्यक्ती होता है तो वो चाहता है कि जल्द से जल्द उसे नौकरी मिल जाए ताकि जो एक पिता की जिम्मेदारी है ऊवा उसको घर का एक जिम्मेदार बेटा निभा सके। उसी संधर्व में जब शिकायद करता इस अधिकारी से मुलाकात करते हैं तो याधिकारी अनुकंपा के आधार पर नौकरी देने की एवज में शिकायद करता से पैसी के डिमान करता है और जब शिकायत करता पैसा देने के लिए मना करता है तो यह अधिकारी जिनका नाम Y.V.J. राजशेखर है वो इस शिकायत करता के साथ बत्तमीजी करता है गाली गलोज करता है यहां तक कि उसे जात्री शुचक शब्दों के साथ भी जो है उसके सामने पेश आता है इसे आहत होकर जब शिकायत करता ने अपनी शिकायत पुलिस को दी पुलिस ने संग्यान ना लिया नहीं लिया तो शिकायत करता ने सीधा ही दिल्ली विधान सभा के समक्ष स्पीकर साब के समक्ष दो जून को अपनी शिकायत पहले शिकायत दर्ज कराई पहले शिकायत के आधार पर दिल्ली विधान सबा की सेस्टी कमेटी ने जो है 6 जून को मीटिंग कॉल करी शिकायत करता की शिकायत को आधार मानते हुए और इस मीटिंग के अंदर वाई वीवी जे राज शेकर जी को आने के लिए दिल्ली विधान सभा की कमेटी की और से कहा गया जिसमें वो उपस्तित नहीं हुए और उन्होंने लिखित में कमेटी के समक्ष दो हफसे का समय मांगा कमेटी की और से दबाव बनता देख कमेटी की और से दिल्ली विधान सभा की और से संग्यान लेते हुए देख इस अधिकारी ने शिकायत करता को दराना धमकाना शुरू करा उसके खिलाप साजिशे रचनी शुरू करी उसको जान से मारने की धमकी उसके घर पर ब्लैंक कॉल उसका लोगों के द्वारा पीछा करवाना ये तमाम चीजे होनी शुरू हुई और शिकायत करता ने इस बात के शिकायत भी दिल्ली विधान सबा को अपनी शिकायत पत्र के माध्यम से 10 जून को की ये सारे के सारे पत्र दिल्ली विधान सबा के पास जो पत्र विवार हुआ ये सारी के सारी जो है शिकायते आप लोगों के समक्ष में रख रही हूँ और 10 जून को जो शिकायत करता ने शिकायत रखी उसको का संज्यान लेते हुए सेस्ट कमेटी ने फिर 13 जून को जो है मीटिन बुलाई जिसके समख्ष बहुत ही संगीन चुकी शिकायत थी शिकायत करता ने बहुत ही संगीन आरोप अपने पत्र के अंदर लिखे थे तो कमेटी ने इस बात को समझा कि दोनों लोगों को शिकायत करता को और जिसके खिलाब शिकायत उनको आमने सामने बुला कर इ एस बात की है कि शिकायक करता 13 जून की मीटिंग में उपस्तित होते हैं और वो पारदा ओत पत्र शपत पत्र पर इस बात को कहते हैं शपत लेकर इस बात को कहते हैं कि उन्होंने जो 10 जून को जान से मारने की धमकी डराने धमकाने पीछा करने और कंपेंड वापस लेने के लिए जो दबाव इस अधिकारी के द्वारा बनाया जा रहा है मैं जो भी कमेटी के सामने कह रहा हूँ शपत पत्र पर उसने लिख कर दिया है कि ये मैं सत्य कह रहा हूँ ये समबाते देखते हुए 14 तारीक को कमेटी ने दिल्ली पुलिस के कमिशनर साहब को एक चिठी लिखी कि इस प्रकार से दिल्ली में अनुकंपा के अधार पर अपने अधिकार को मांगते हुए जिस शिकाय करिए तो उसका पीछा किया जा रहा है उसे डराया जा रहा है धंकाया जा रहा है जान से मारने तक की धंकी दी जा रही है तो दिल्ली की विदान सभा की इस कमेटी ने दिल्ली पुलिस के उपायो को कमिशनर महादे को चिठी लिखी की शिकायत करता को जो है सुरक्षा दी शिकायट करता को दिल्ली पुलिस के समक्ष अपने बयान को दर्ज करा रहा था, अपनी बात को रखना था, लेकिन बीती रात, रात को दस बजे आनन फानन के अंदर दिल्ली पुलिस शिकायट करता को ही उठा लेती है, शिकायट करता को ही दिल्ली पुलिस जो है गिरफतार क कर लेकर चली जाती है तो जो आभी मैंने आपको सारी घटना बताई है अधिकारी की ये गुंडागर्दी अधिकारी की किसी जरूरत-मंद व्यक्ति को जाती शुचक शब्द कहना या नौकरी के एवेज में पांच लाक दस लाक रुपए मांगना ये आपको क्या लगता है क क्या वो अधिकारी सिर्फ अपने दम पर इस गुंडागर्दी को कर रहा है क्या वो अधिकारी अपने दम पर ही जो है इस थाय की फाइलों को रोक रहा है या पैसे लेकर फाइलों को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है नहीं ऐसा बिलकुल भी संभव नहीं हो सकता बिना LG के संद्रक्षन के क्योंकि ये जितने अधिकारी हैं जो इस थरा से हरकते कर रहे हैं दिली सरकार के काम को रोकने का प्रयास कर रहे हैं बार बार जरुवत मंद लोगों के कामों को रोकने का प्रयास कर रहे हैं निश्ची तोर पर LG साहब के संडक्षन के बिना इनकी ये हिम्मत नहीं हो सकती और LG साहब के संडक्षन के बिना ये काम ये करना इनका बिल्कुल भी इस बात की संभावना नहीं है तो आज LG साहब का एक बार फिर से ये चेहरा उजागर होता है कि किस प्रकार से वो दिल्ली सरकार के अधीन आने वाले जरुवतमन्द लोगों का काम रोकते हैं जरुवतमन्द लोगों से ब्रस्चाचार के माधिम से पैसी के डिमांड करी जाती है और ना सिर्φ दिल्ली सरकार, ना सिर्फ ऐसे कुछ अधिकारी जो लोगों के कामों को रोकने का प्रयास करते हैं या लोगों के बीच में डराने धमकाने का डर मोहल बनाने का काम करते हैं बलकि दिल्ली पुलिस भी जो पूर रूप से केंदर सरकार के आधीन आती है, एक दलित की शिकायत को वापस लेने के एक दबाव बनाने के लिए, एक दलित बेटे को, एक पीडित व्यक्ति को, जिसके पिता जी का अल्रेडी स्वर्गवास हो गया है, वो उसका परिवार पह सपोर्ट करने के बजाए, उस युवक को जान से मारने की धमकी देना, या फिर अपनी कंप्लेंड वापस लेने के लिए, उसको रातो रात गिरफतार कर लेना, डिल्ली पुलिस हो, एलजी हो, या इस प्रकार के जो अधिकारी है, ये बिल्कुल भी इन तरह के कामों को अं जाम नहीं दे सकते, अगर केंदर सरकार का अशिरवाद या संडरक्षन इनको प्राप्त ना हो, ये वाक्या बिल्कुल ऐसा है, जैसा बीते दिनों हमने दिल्ली में अपने खिलाडियों के साथ देखा, खिलाडियों ने अंदोलन करा, खिलाडियों ने जो अपनी आवाज एक मजबूत बाहुवली व्यक्ति के खिलाफ उठाई, लेकिन पूरा का पूरा शाशन प्रशाशन उन खिलाडियों के ही खिलाफ खड़ा हो गया, और जो आरोपी है उसको संडरक्षन देने का पूरा का पूरा प्रयास किया गया, आज दिल्ली में फिर से ही साबित होता ह कि जो हमारी केंद्र में बैठी ही मोधी सरकार है, जो हमारे दिल्ली के एलजी साहाब है और जो इस तरह के अफसर है, ये पूर रूप से दलित विरोधी और आम जनता के विरोध में काम करने वाले लोग हैं, और ये बात सिर्फ कोई पॉलिटिकल बात नहीं है, अगर मैं आज दिल्ली विधान सबा के परिसर में इस तरह की प्रेस कॉंफरेंस से आपको अवगत करा रही हूं, इन विशो से अवगत करा रही हूं, तो ये निश्चित तोर पर बहुत ही गंभीर मुद्दा है, क्योंकि ना तो जो आरोपी है जिसके खिलाफ शिकायत करता ने शिक शिकायत करता को सुरक्षा दिलाने के लिए भेजी गई, कमेटी के द्वारा चित्थी पर दिल्ली पुलिस ने कोई संग्यान लिया, हुआ तो बिल्कुल इसके विपरीत की आपने शिकायत करता को ये उठा लिया, शिकायत करता के खिलाफ ही आपने डर और भै का मौहल बन और मैं तो यहां तक इस बात को कहना चाहती हूं जो मेरी जानकारी है दिल्ली विधान सभा के माध्यम से जो मुझे जानकारी प्राप्त हुई है कि लगबग लगबग अनुकंपा के आधार पर नौकरी पाने वालों की ऐसी 300 से 300 फाइले दिल्ली सरकार में इस जो है अधिका 15 से 30 करोड रुपे का घोटाला LG के संडक्षन में इस अधिकारी कर रहे है इस बात की भी जाच होनी चाहिए और इस बात की भी पूरी की पूरी पुस्टी होनी चाहिए कि यह अधिकारी क्या सिर्फ अपने लिए या अपने आसपास जो लोग है उनके साथ मिलकर इस तरह क शडियंत्रों को रच रहे हैं या बड़े अधिकारियों के साथ साथ LG सहाथ की भी इसमें कोई मुख्य भूमिका है मैं दिली पुलिस से भी यह कहना चाहती हूँ इस प्रेस वारता के माध्यम से कि यह जो नकुल कर्शप है इसको सुरक्षा भी दी जाए और इसके केस को की म कायत को लेना चाहिए इसके साथ साथ मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि अनुकंपा के अधार पर इस बच्चे की युवक की जो ये मांग है जो इसकी मांग पत्र है उसको देखते हुए इसको तुरंत प्रभाव से इसकी नौकरी भी मिलनी चाहिए बहुत-बहुत लेटेस्ट खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल या फिल लोगउन करें www.dellydarpan.tv.com खबरों की कवरेज और विज्यापनों के लिए संपर्ख करें इस नंबर पर